हेलो फ्रेंड्स, बीएससी की स्पेशल क्लास में आप सभी लोगों का एक बार फिर से मोस्ट वेलकम है। My name is Ashish Giri और आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे BSc 2nd Year Botany का फर्स्ट सेमेस्टर है, diversity of angiosperm systematic development and reproduction. और इस सेमेस्टर से ऑलरेडी मैं कई सारी वीडियोस अपलोड कर चुका हूं जो कि आपके एग्जामिनेशन पेपर के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप उन वीडियोस को देखना चाहते हैं तो चैनल के अंदर जाएंगे, आपको एक अलग से प्लेलिस्ट मिल जाएगा या इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे दूंगा। जैसे ही आप उस लिंक पर प्रेस करेंगे आप उस प्लेलिस्ट तक पहुंच जाएंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर इस सेमेस्टर से हम कवर करेंगे फैमिली नंबर 10 Family Rutaceae. इससे पहले मैं कवर कर चुका हूं family Ranunculaceae, family Apiaceae, family Poaceae, family Rubiaceae, family Rosaceae, family Amaranthaceae, family Euphorbiaceae, family Lamiaceae. ये सारी फैमिली मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और अगर आप यहाँ पर अगर आपको जानना है कि कौन सी फैमिली ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जैसे फॉर एग्जांपल डाइकोट के अंदर सबसे ज़्यादा बार पूछी जाने वाली फैमिली वो है एपीएसी। एपीएसी को डाइकोट, अगर डाइकोट से एग्जांपल लिया जाए तो एपीएसी और मोनोकोट से एग्जांपल लिया जाए तो पोएसी। ये दोनों फैमिली मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो बार बार रिपीट होती रहती है आपके एग्जामिनेशन पेपर में। लेकिन अगर आप अपना सोल्ड या अनसोल्ड पेपर, आप जिस यूनिवर्सिटी या जिस कॉलेज में भी पढ़ते हैं, आप अपना सोल्ड या अनसोल्ड पेपर उठाकर देखेंगे कौन सी फैमिली बार बार रिपीट हो रही है, क्योंकि इस चैनल पर मैं लगभग सभी फैमिली को कंप्लीट करूंगा। फिर उसके बाद आप वहां से जो भी फैमिली आपकी एग्जामिनेशन पेपर के लिए इंपॉर्टेंट आपको लग रहा है सोल्ड पेपर के अकॉर्डिंग या सोल्ड पेपर के अकॉर्डिंग, तो आप उसी के अकॉर्डिंग अपनी फैमिली को सेलेक्ट कीजिए, उसको अच्छे से प्रिपेयर कीजिए। दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारा Telegram channel Bio Book Tag के नाम से बना हुआ है, अगर आपने इसे ज्वाइन नहीं किया है तो आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। अगर आप बीएससी के स्टूडेंट हैं, वहाँ पर आपको नोट्स या पीडीएफ जो भी मेरे पास होता है या फिर बीएससी से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करना होता है, मैं आपको Bio Book Tag चैनल यानी टेलीग्राम चैनल पर आपको ईजिली प्रोवाइड करता हूँ। तो सिंपली आपको क्या करना है, आपको टेलीग्राम चैनल एक, एक टेलीग्राम एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, सर्च करना है Bio Book Tag. जैसे ही आप सर्च करेंगे Bio Book Tag, हमारा टेलीग्राम का ग्रुप आपके सामने आ जाएगा। आप उस पर क्लिक करेंगे, स्क्रॉल डाउन करेंगे, नीचे एक आपको ऑप्शन मिलेगा ज्वाइन का, ठीक है, आप उस पर क्लिक करके हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। तो इस तरह से आपको जितने भी इंफॉर्मेशन होती है बीएससी से रिलेटेड या नोट्स वगैरह जो भी मेरे पास प्रेजेंट रहते हैं, मैं वहीं पर अपलोड करता हूँ। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं।
स्टूडेंट्स हेडिंग डाल लीजिए फैमिली नंबर 10 Family Rutaceae. इस फैमिली को हम सिट्रस फैमिली या Orange family के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि इस फैमिली के मेंबर में जो फ्रूट पाया जाता है उसमें साइट्रिक एसिड की मात्रा प्रेजेंट रहती है। इस कारण इस फैमिली को हम सिट्रस फैमिली के नाम से भी जानते हैं। दोस्तों इस फैमिली में ऑरेंज, लेमन या नारंगी यानी जितने भी खट्टे फल होते हैं जो स्वाद में खट्टे होते हैं, और इसका कारण भी है क्योंकि इसमें साइट्रिक एसिड प्रेजेंट है इसलिए वो स्वाद में खट्टे होते हैं, वो सब इसी के अंदर आते हैं। इसे हम Orange family के नाम से क्यों जानते हैं, क्योंकि इसमें ऑरेंज आता है, लेमन आता है, बेल भी इसी के फैमिली, इसी फैमिली के अंदर आता है। तो आइए इस फैमिली का सबसे पहले देखते हैं सिस्टमेटिक पोजीशन यानी कि इसका क्लासिफिकेशन।
बेंथम एंड हुकर के अकॉर्डिंग यहाँ पर सिंपली इसको क्लासीफाई किया गया है division Angiospermae, class Dicotyledon, sub class Polypetalae, series Disciflorae and order Geraniales. दोस्तों एक बात हम अच्छी तरह से अभी तक जितनी भी फैमिली डिस्कस कर चुके हैं उसके अंदर मैंने आपको कॉमनली बताया, अगर किसी फैमिली को डिवीजन एंजियोस्पर्मी के अंदर रखा जाता है तो क्यों रखा जाता है, अगर किसी फैमिली को क्लास डाइकोटिलेडन्स के अंदर रखा जाता है तो क्यों रखा जाता है। तो सिंपली यहाँ पर भी मैं आपको बताना चाहूँगा, जितने भी नए व्यूअर्स हैं उनको पता होना चाहिए कि डिवीजन एंजियोस्पर्मी के अंदर रखा जाने का रीज़न यह है क्योंकि इसमें जितने भी फ्लावरिंग प्लांट, सीडेड प्लांट होते हैं, जिनमें बीज पाए जाते हैं, जिनमें फ्लावर्स पाए जाते हैं, उन सभी को डिवीजन एंजियोस्पर्मी के अंदर रखा गया है। ये बेंथम एंड हुकर के अकॉर्डिंग है। उसके बाद क्लास डाइकोटिलेडन्स के अंदर रखने का रीज़न यह है क्योंकि इनके एम्ब्रियो में दो कोटिलेडन्स प्रेजेंट रहता है। मतलब यह है डाइकोटिलेडन्स, ये जो वर्ड बना हुआ है ये इसी चीज़ से लिया गया है, दो कोटिलेडन्स। अगर सिंगल कोटिलेडन है तो उसको हम मोनोकोटिलेडन्स बोलेंगे। तो यहाँ पर डाइकोटिलेडन्स क्यों है? क्योंकि इनके एम्ब्रियो में दो कोटिलेडन्स प्रेजेंट रहते हैं। अगर आप उनकी लीफ को देखेंगे तो उसमें रेटिकुलेट वेनेशन आपको दिखाई देगा। अगर आप उनके फ्लावर्स को देखेंगे तो वो मोस्टली आपको पेंटामेरस दिखाई देंगे, टेट्रामेरस दिखाई देंगे। तो ये कुछ ऐसे फीचर्स, ऐसे कैरेक्टर्स हैं जिसके बेस पर आप पहचान सकते हैं कि कोई प्लांट डाइकोट है या मोनोकोट है। अगर रेटिकुलेट की जगह पैरेलल वेनेशन आपको दिखाई दे लीफ के अंदर, जैसा कि आप यहाँ पर डायग्राम्स वगैरह भी देख सकते हैं, इस डायग्राम की हेल्प से समझ सकते हैं। ये जो आपको वेनेशन दिखाई दे रहा है लीफ के अंदर, आपने देखा होगा वेन्स जाती हैं। इन वेन्स का जो अरेंजमेंट होता है वो होता है, इसको कहा जाता है वेनेशन। अब कुछ में आपको एकदम एकदम नेट लाइक एक जाल सा बना लेता है लीफ के अंदर, वेन्स जो होती है वो जाल की तरह फैल जाती है नेट लाइक, उसको कहा जाता है रेटिकुलेट वेनेशन। अगर आपको इस तरह से दिखाई देगा ये पैरेलल वेनेशन है, ठीक है, ये आपको मोनोकोट में दिखाई देगा। सब क्लास पॉलीपेटेली के अंदर रखा जाने का रीजन यह है कि इनके जो फ्लावर होते हैं उनके पेटल्स फ्री होंगे। फ्री पेटल का मतलब इसको जो है पॉलीपेटली के अंदर रखा जाएगा। अब चाहे वो किसी भी फैमिली से बिलोंग करता हो, अगर उसके फ्लावर पेटल्स फ्री है तो पॉलीपेटली के अंदर रखा जाएगा, अगर पेटल्स फ्यूज होंगे तो गैमोपेटली के अंदर रखा जाएगा। सीरीज डिस्की फ्लोरी का मतलब ये कि a disc is present below the ovary, ovary के नीचे एक डिस्क प्रेजेंट रहता है जिसके कारण इसे इस फैमिली को डिस्की फ्लोरी के अंदर रखा जाता है। ऑर्डर जिरार्नियल्स। तो ये है सिस्टमेटिक पोजीशन यानी क्लासिफिकेशन। आपको पता होना चाहिए कि अगर हमने क्लासिफिकेशन किया है, डिवीजन एंजियोस्पर्मी के अंदर रखा है या सीरीज डिस्की फ्लोरी के अंदर रखा गया है तो क्यों रखा है। अब हम देखते हैं डिस्ट्रीब्यूशन। डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर बेसिकली क्या देखते हैं कि इन फैमिली के मेंबर पूरे वर्ल्ड में कहाँ कहाँ पर डिस्ट्रीब्यूटेड है, किन रीजन में पाए जाते हैं और कितने जीनरा कितनी स्पीसीज हैं। आइए देखते हैं। Family Rutaceae comprises nearly 150 genera. इसके लगभग अभी तक रिकॉर्ड किए गए जेनेरा 150 जेनेरा एंड 1300, 1300 स्पीसीज यानी 1300 स्पीसीज हैं और 150 जेनेरा हैं, which are mostly tropical and sub tropical, यानी ऐसी जगह पर जहां पर थोड़ा गर्म स्थान होता है ऐसी जगह पर पाए जाते हैं, सब ट्रॉपिकल भी है।
इंडिया में अगर बात की जाए तो लगभग 24 जेनेरा इंडिया में रिकॉर्ड किया गया है और 80 स्पीसीज, 80 80 स्पीसीज इंडिया में रिकॉर्ड की गई है। और इसके बाद they are abundant in Australia and South Africa. ये जो आपको दिखाई दे रहे हैं एक 150 जेनेरा या फिर 1300 स्पीसीज आपको दिखाई दे रही है, इसमें अबंडेंट यानी प्रचुर मात्रा में ये कहाँ पर पाए जाते हैं, ऑस्ट्रेलिया एंड साउथ अफ्रीका में। इन दिस कंट्री यानी हम अगर इंडिया की बात की जाए तो the, the family is represented by large number of important plant such as Aegle marmelos. दोस्तों हम बात कर रहे हैं बेल के पेड़ की। बेल के पेड़ का जो साइंटिफिक नेम है वो है एगल मार्मिलोस। बेल का पेड़ का जो रस होता है, जो जूस, बेल का जूस डायरेक्टली अगर मैं बोलूँ तो बेल का जूस जो होता है वो हमारी स्टमक इन्फेक्शन से रिलेटेड होता है। अगर कोई भी आपको स्टमक से रिलेटेड प्रॉब्लम है, स्टमक इन्फेक्शन है या स्टमक में पेन हो रहा है, कॉन्स्टिपेशन हो रहा है, तो बेल का जो जूस होता है वो आपके लिए फ़ायदेमंद होता है, स्टमक को हटाने के, स्टमक से रिलेटेड कोई भी डिजीज़ हो रही है उसको हटाने के लिए। स्पीसीज ऑफ सिट्रस, अगर हम सिट्रस स्पीसीज की बात करें यानी जिनमें जो खट्टे फल होते हैं, यानी जिनमें साइट्रिक एसिड की प-, मात्रा प्रेजेंट होती है, उसमें ऑरेंज, संतरा, नारंगी, नींबू यानी लेमन भी इसके अंदर आता है। एक और इसमें जैसे कि for example Murraya exotica, Murraya exotica को हम हिंद कामिनी के नाम से भी जानते हैं। इसके फ्लावर भी बहुत ब्यूटीफुल फ्लावर होते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर। ये ऑर्नामेंटल के पर्पज से उगाया जाता है। तो ये है दोस्तों डिस्ट्रीब्यूशन। अब हम देखते हैं इनके वेजिटेटिव कैरेक्टर्स, और वेजिटेटिव कैरेक्टर्स में बेसिकली हम क्या देखते हैं, habit, root, stem and leaves. हम बात करते हैं हैबिट। मोस्टली आपको इनके जो प्लांट्स होते हैं उनका हैबिटेट अगर आप देखें तो आपको ये मीजोफाइट्स में दिखाई देंगे, ठीक है, मीजोफाइट्स, रेयरली जीरोफाइट्स में आपको दिखाई देंगे। The plants are nearly shrubs और स्मॉल ट्री। इसमें अगर हैबिट की बात करें, the plants are nearly shrubs, आपको इसमें ज-, मतलब कि ज़्यादातर आपको श्रब्स के नेचर में दिखाई देंगे, यानी बहुत, ना, या तो ज़्यादा बड़े ट्री भी नहीं है, यानी बहुत बड़े पेड़ की तरह भी नहीं है, और बहुत छोटे किसी हर्ब्स की तरह भी नहीं है, ठीक है। तो इसमें मोस्टली आपको दिखाई देंगे श्रब्स और स्मॉल ट्री, ठीक है, एंड ट्री भी दिखाई देंगे लेकिन स्मॉल, और उसी पर आपको फ्रूट दिखाई देगा। पेरेनियल श्रब्स होते हैं। देखिए दोस्तों, ऐसा रेयरली ऐसा होता है कि यहाँ इसमें एनुअल प्लांट भी है, क्योंकि हर्ब्स नहीं है इसमें, हर्ब्स रेयरली पाए जाते हैं। तो इसका मतलब हर्ब्स, ज़्यादातर हर्ब्स आपको उसका जो लाइफ साइकिल होगा वो एक साल में ही कंप्लीट करते हैं, तो उसको हम एनुअल बोल देते हैं। श्रब्स आपको पेरेनियल दिखाई देंगे, यानी जो अपनी लाइफ साइकिल को दो या दो से ज़्यादा वर्षों में कंप्लीट करता है उसको हम पेरेनियल की कैटेगरी में रखते हैं। कल्टीवेटेड फॉर देयर फ्रूट्स, इसको क्यों उगाया जाता है, किस पर्पज़ से, क्या, ताकि इनके फ्रूट को कल्टीवेट कर सके। आप संतरे के पेड़ को क्यों उगाते हैं, क्योंकि संतरा, सं-, जो संतरा फ्रूट है, ऑरेंज फ्रूट है, आप उसको कलेक्ट कर सकें, या नींबू, ठीक है, ये सब मतलब फ्रूट के पर्पज से इसको उगाया जाता है और ऑर्नामेंटल पर्पज से भी उगाया जाता है, यानी सजावटी पौधे के रूप में भी। रूट की बात की जाए तो टैप रूट सिस्टम आपको दिखाई देगा, ब्रांच्ड यानी रूट में ब्रांचिंग भी आपको दिखाई देगी और ऑफ्टन इन्फेक्टेड विथ फंगस। इनके जो रूट्स होते हैं वो फंगस से इन्फेक्टेड होते हैं, जितने भी कवक होते हैं, फंजाई जो होते हैं उन वो इन्फेक्ट कर देते हैं इनकी जड़ों को। स्टेम की बात की जाए तो वुडी, वुडी नेचर का स्टेम होता है, लकड़ी के जैसा। सिट्रस इसका एग्जाम्पल है सिट्रस के और फोर्निया, इनमें आपको वुडी नेचर का स्टेम दिखाई देगा। इरेक्ट, ऊपर की तरफ उठे हुए सिलिंड्रिकल होते हैं और ब्रांच्ड भी, यानी स्टेम में आपको ब्रांचिंग भी दिखाई देगी और ग्लैंड डॉटेड भी होते हैं, यानी इनके स्टेम में ऐसी ग्लैंड्स पाई जाती है, ऐसी ऑयल ग्लैंड्स प्रेजेंट पाई जाती है जिसकी वजह से एक अलग से सुगंध आती है, एक अच्छी सी एरोमेटिक सुगंध ऑर्डर आता है। तो ग्लैंड डॉटेड होती हैं और उनकी लीफ भी ग्लैंड डॉटेड होती है। सॉलिड होता है और ऑफ्टन स्पाइनी, जैसे आप नींबू के पेड़ में देखोगे उसमें कांटे लगे होते हैं, स्पाइनी होते हैं, तो स्पाइनी स्टेम जो होता है इनका उसमें कांटे भी पाए जाते हैं, स्पाइनी नेचर का भी होता है। लीव्स की बात करते हैं, इनमें जो पत्तियां होती हैं मोस्टली आपको कंपाउंड दिखाई देंगी। अपोजिट, अगर आप उसके फिलोटिक्सी की टैक्सी की बात करें तो अपोजिट, जैसे एक इधर है तो एक इधर होगा, जस्ट उसके अपोजिट में, ठीक है। जैसे एक यहाँ पर मैं एक बीच में जैसे मैंने स्टेम खड़ा कर दिया है तो एक इधर लीफ लगा दूं, जस्ट उसके अपोजिट एक इधर लीफ लगा दूं, यानी कि जस्ट इसको कहा जाता है अपोजिट। एक होता है अल्टरनेट, यानी एक लेफ्ट साइड में ऐसे है तो एक राइट साइड में, एक लेफ्ट साइड में तो एक ऐसे, मतलब left left right left right ऐसे ऐसे इसकी फिलोटिक्सी होती है। तो अपोजिट अल्टरनेट दोनों कंडीशन आपको दिखाई देगी। एक्स स्टिपुलेट, लीफ के बेस पर एक स्टिप्यूल प्रेजेंट होता है, एक लीफ लाइक छोटा सा स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है जिसे हम स्टिप्यूल बोलते हैं। तो अगर वो एब्सेंट है तो उसको हम बोलेंगे एक्स स्टिपुलेट, ठीक है, यानी स्टिप्यूल एब्सेंट होता है। The leaves are characterised by the presence of oil glands. जैसा कि मैंने आपको बताया स्टेम में भी ऑयल ग्लैंड्स यानी ग्लैंड डॉटेड होते हैं, स्टेम भी और लीफ भी। एक अलग से ही इनकी लीफ में एक सुगंध आती है। In citrus the leaf are apparently simple. Citrus fruits के अंदर लीफ आपको एकदम सिंपल दिखाई पड़ेगी। मार्जिन, लीफ की जो मार्जिन होती है यानी लीफ के जो किनारे किनारे पर आप देखेंगे, जैसा कि डायग्राम में भी देख सकते हैं, एंटायर होती है सेरेट। एंटायर कैसा होता है, मतलब पूरा प्लेन होगा, मतलब कोई भी वहाँ पर मार्जिन उसकी बिल्कुल प्लेन होगी। लेकिन अगर आप सेरेट में देखें तो उसमें एक आरी की तरह कट कट आपको दिखाई देगा, आरी की तरह, जैसे कि डायग्राम में देख सकते हैं। रेटिकुलेट वेनेशन, लीफ के अंदर आपको रेटिकुलेट वेनेशन दिखाई देगा, ठीक है, यानी नेट लाइक लीफ में आपको वेन्स जो होता है वो पूरी तरीके से एक जाल सा बना लेता है, जिसको बोलते हैं रेटिकुलेट वेनेशन। तो ये है अपना हमारा vegetative characters of family Rutaceae. अभी आप इसको फटाफट नोट कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स फटाफट डिस्कस करते हैं floral character of family Rutaceae. दोस्तों जिस तरह से हमने वेजिटेटिव कैरेक्टर्स में देखा था habit, root, stem and leaf के कैरेक्टर के बारे में, ठीक उसी प्रकार से हम फ्लोरल कैरेक्टर के अंदर स्टडी करते हैं फ्लावर के कैरेक्टर के बारे में। अब एक प्लांट पर दो या दो से ज़्यादा फ्लावर्स होते हैं तो उनके अरेंजमेंट को कहा जाता है इन्फ्लोरेसेंस। तो पहले हम देखेंगे फ्लावर्स का अरेंजमेंट किस तरह से है, यानी इन्फ्लोरेसेंस कैसा है इन प्लांट्स के अंदर। फिर उसके बाद देखेंगे एक सिंगल फ्लावर की प्रॉपर्टीज, उसके सिमेट्री के बेस पर वो किस तरह से मतलब कौन कौन सी प्रॉपर्टीज़ को शो करता है। दूसरा पॉइंट हम देखेंगे, अब इस फ्लावर के भी एक सिंगल यूनिट जैसे कैलिक्स को स्टडी करेंगे, कोरोला को स्टडी करेंगे, एंड्रोशियम गाइनोशियम किस तरह का होता है, किस टाइप्स का होता है, उसमें प्लेजेंटेशन किस टाइप का होता है और इनमें एस्टिवेशन किस टाइप का होता है। और ये सारे बेसिक टॉपिक मैं ऑलरेडी कवर करा चुका हूँ। अगर आपने वो कवर नहीं किया है तो सबसे पहले आप उसको कवर कर लीजिए, ताकि आप किसी भी फैमिली को, अब यहाँ पर 20 से ज़्यादा फैमिली आपको पढ़नी है तो I think आपको पूरा बेसिक कवर होना चाहिए, तभी आप यहाँ तक अच्छे से किसी भी फैमिली को स्टडी कर सकते हैं, समझ सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जैसे मैं बता रहा था, जैसे कैलिक्स कोरोला है, ये इसी ये आते हैं फ्लावर के। अब किसी भी फ्लावर को दो पार्ट में कैटेगराइज किया जा सकता है, पहला असेंसरी वॉल्स, दूसरे होते हैं इसेंशियल वॉल्स। ठीक है, असेसरी वॉल्स के अंदर जो रिप्रोडक्शन के लिए आवश्यक नहीं होते, उसमें आता है कैलिक्स और corolla. Androecium gynoecium essential whorl होते हैं क्योंकि रिप्रोडक्शन के लिए आवश्यक है। अगर एंड्रोशियम ना हुआ, जो कि मेल यूनिट होता है फ्लावर का, अगर वो ना हुआ तो रिप्रोडक्शन नहीं होगा, गाइनोशियम नहीं हुआ तो भी रिप्रोडक्शन नहीं होगा। तो ये रिप्रोडक्शन के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं एंड्रोशियम एंड गाइनोशियम। तो ये हमने क्या देखा, अब हम देखने वाले हैं यहाँ पर अच्छे तरीके से फ्लोरल के कैरेक्टर के बारे में, और इन वीडियोस को आप देख सकते हैं, इनका बेसिक मैं ऑलरेडी कवर कर चुका हूँ। आइए डिस्कस करते हैं इनफ्लोरेसेंस के बारे में। Usually it is cymose type. दोस्तों अब यहाँ पर जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैंने आपको बताया साइमोस टाइप का इन्फ्लोरेसेंस होता है, या समटाइम्स आपको रेसिमोस भी दिखाई देगा और समटाइम्स सॉलिटरी। तो इसका मतलब क्या होता है, इन्फ्लोरेसेंस क्या है, कितने टाइप्स का होता है, ये सब मैं डिस्कस कर चुका हूँ। तो यहाँ पर Family Rutaceae के अंदर आपको यूजुअली ज़्यादातर आपको साइमोस टाइप का इन्फ्लोरेसेंस दिखाई पड़ेगा, और कई बार आपको रेसिमोस टाइप का भी दिखाई देगा, और कई बार सॉलिटरी होता है, अकेला, तन्हा। मैंने पूछा चांद से कि देखा है कहीं मेरे यार साहसी, चांद ने कहा चांदनी की कसम। बहुत देखे तुम्हारे जैसे। एक्सिलरी टर्मिनल, हम बात करें सॉलिटरी यानी अकेला, एक्सिलरी टर्मिनल होता है, टर्मिनल यानी ऊपर टिप पर, ठीक है, और एक्सिलरी। तो अब यहाँ पर इन्फ्लोरेसेंस को देखने के बाद हम देखते हैं एक सिंगल फ्लावर की प्रॉपर्टी, और सिंगल फ्लावर की प्रॉपर्टीज़ में सबसे पहले लिखा हुआ है पेडिसलेट, यानी फ्लावर के बेस पर एक पेडिसल है। फ्लावर किससे अटैच है? डायरेक्टली एक पेडिसल से अटैच है, तो उसको कहेंगे हम पेडिसलेट। यूजुअली रेगुलर होता है, पेंटामेरस होता है, यानी उसमें जो कैलिक्स कोरोला होते हैं उसमें फाइव संख्या में, फाइव के मल्टीपल में होते हैं, तो पेंटामेरस है। समटाइम्स टेट्रा और ट्राइमेरस भी आपको दिखाई पड़ेंगे। बाइसेक्सुअल होता है, that means ये एंड्रोशियम और गाइनोशियम एक ही फ्लावर पर अगर प्रेजेंट है तो उसको कहा जाता है हर्माफ्रोडाइट या बाइसेक्सुअल। फ्लावर हाइपोगाइनस है, यहाँ पर जो फ्लावर है वो हाइपोगाइनस है और मोस्टली एक्टिनोमॉर्फिक कंडीशन दिखाई देगी आपको। ये सिमेट्री के बेस पर होता है, ठीक है। उसके, इसको मैं हर लगभग हर फैमिली में डिस्कस कर चुका हूं कि अगर कोई फ्लावर रेडियल सिमेट्री शो कर रहा है, अगर आप उसे किसी भी प्लेन से कट करने की कोशिश करें, आप इधर से काटे, इधर से काटे या इसे काटे, तिरछे काटे, ओब्लिक काटे, मतलब जैसे मर्जी आप काट रहे हैं, अगर वो दो इक्वल पार्ट में कट रहा है that means वो फ्लावर रेडियल सिमेट्री शो कर रहा है, तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं एक्टिनोमॉर्फिक।
A prominent disc present below the ovary, जैसा कि मैं हमने इसे डिस्की फ्लोरी में इसी वजह से रखा क्योंकि इसके ओवरी के नीचे एक डिस्क प्रेजेंट होता है। ई ब्रैक्टिएट होता है यानी ब्रैक्ट प्रेजेंट होता है और ब्रैक्ट नहीं भी। देखिए यहाँ पर ई ब्रैक्टिएट और ब्रैक्टिएट यानी ब्रैक्ट प्रेजेंट भी होता है। फ्लावर के नीचे एक लीफ लाइक स्ट्रक्चर होती है छोटी छोटी, अगर उसे कहा जाता है ब्रैक्ट। अगर ब्रैक्ट प्रेजेंट है तो ब्रैक्टिएट लगाएंगे, अगर नहीं प्रेजेंट है, एब्सेंट है तो उसे ई ब्रैक्टिएट लगाएंगे। तो ये है फ्लावर की प्रॉपर्टी। अब हम देखते हैं इस फ्लावर की एक सिंगल यूनिट कैलिक्स की, कैलिक्स का अरेंजमेंट कैसा है, उसमें एस्टिवेशन कैसा है। तो कैलिक्स जनरली उनमें जो है फाइव या, या फोर, फोर या फाइव सेपल्स होते हैं और ये सेपल्स फ्री है तो पॉलीसेपलस कंडीशन दिखाई देती है। अगर वो जाइगोमॉर्फिक कंडीशन शो कर रहा है सिमेट्री के बेस पर, अगर वो जाइगोमॉर्फिक है यानी सिर्फ एक ही ऐसा प्लेन है जहां से उस फ्लावर को आप दो भागों में काट सकते हैं, उसे कहा जाता है जाइगोमॉर्फिक, और इसे हम परसेंटेज के साइन से शो करते हैं। तो अगर फ्लावर जाइगोमॉर्फिक हुआ तो गैमोसेपलस और ट्यूब्यूलर, यानी उस समय सेपल्स आपस में फ्यूज होंगे, ठीक है, और ट्यूब लाइक बनाएंगे स्ट्रक्चर, ट्यूब्यूलर। इम्ब्रिकेट और क्यूनिक्यूनिशियल एस्टिवेशन पाया जाता है रुटेसी के अंदर। उनमें कैलिक्स के अंदर आप देखेंगे तो उसमें आपको इम्ब्रिकेट और क्यूनिक्यूनिशियल टाइप का एस्टिवेशन दिखाई देगा। कोरोला की बात की जाए तो consist of four and five petals और कंडीशन पॉलीपेटलस, जैसे हमने देखा कि पॉलीसेपलस कंडीशन है उसी तरह से यहाँ पर भी पॉलीपेटलस है यानी पेटल्स फ्री है और sometimes at the base aestivation is imbricate, imbricate aestivation है। देखिए एस्टिवेशन का टॉपिक मैं डिस्कस कर चुका हूँ, यहाँ पर डिस्कस करके अपना टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, वो मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ कि इम्ब्रिकेट एस्टिवेशन क्या होता है, वेलवेट एस्टिवेशन क्या होता है, क्यूनिक्यूनिशियल टाइप का एस्टिवेशन क्या होता है, सारे एस्टिवेशन हम डिस्कस कर चुके हैं। Sometimes petal are fuse, sometimes क्या होता है पेटल्स फ्यूज रहते हैं तो उसको हम क्या बोलेंगे, पेटल्स फ्री हैं तो पॉलीपेटलस, फ्यूज हैं तो gamosepalous, gamopetalous. Petals are variously coloured. अब क्योंकि फ्लावर डिफरेंट डिफरेंट कलर में होते हैं, ऑर्नामेंटल पर्पज से इसको इसको कल्टीवेट भी किया जाता है गार्डन्स वगैरह में, तो दोस्तों पेटल्स इनके जो होते हैं कलर अलग अलग कलर में आपको दिखाई देंगे। कोरोला को देखा, एंड्रोशियम को देखते हैं। Consist of usually eight to ten stamens. Stamens की संख्या आठ से दस हो सकती है, इससे इससे कम नंबर में भी हो सकती है, may less in number, sometimes indefinite, और कई बार बहुत सारे अनंत संख्या में होते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब स्टेमेंस जो है वो काफ़ी वेरिएशन शो कर रहे हैं। अटैच्ड टू डिस्क, और डिस्क से अटैच रहते हैं, फ्री भी होते हैं, अपोजिट टू पेटल, पेटल के अपोजिट होते हैं, और ये कंडीशन कहलाती है ओब डिप्लो स्टेमिनस कंडीशन। और ये दो नंबर में शॉर्ट क्वेश्चन में कई बार पूछा जाता है, एमएससी में भी और बीएससी में भी। What is obdiplostemonous condition? इसमें क्या होता है, मैंने आपको बताया अपोजिट टू द पेटल्स, जो एंड्रोशियम होते हैं वो फ्री रहते हैं और पेटल्स के अपोजिट में रहते हैं। एंथर्स टू सेलिड, दो सेलिड एंथर होता है और इंट्रोस होगा यानी अंदर की तरफ। एंड्रोशियम के बाद हम देखते हैं गाइनोशियम के बारे में। Consist of usually five और four carpels but sometimes the number of may be less और इनडेफिनिट।
Consist of usually five और फोर कार्पल्स। कितने? चार से पाँच कार्पल्स। और कई बार ऐसा होता है कि ये नंबर इससे कम भी हो सकता है, यानी बाई कार्पेलरी भी हो सकते हैं, ट्राई कार्पेलरी भी हो सकते हैं, टेट्रा भी हो सकते हैं, और कई बार इनडेफिनिट होते हैं, यानी मल्टी कार्पेलरी कंडीशन भी कई बार पाई जाती है। सो कार्पल की संख्या पर डिपेंड करता है कि वो कैसा कार्पल होगा, बाई कार्पल होगा, मोनोकार्पल होगा, ठीक है। It may be syncarpous, यानी कार्पल्स आपस में फ्यूज भी होते हैं, सिनकार्पस। और number of locules varies with the number of carpels. Number of carpels के साथ साथ नंबर ऑफ लोक्यूल्स भी काफ़ी वेरिएशन शो करता है। इसमें एक्साइल प्लेजेंटेशन पाया जाता है। लोक्यूल के अंदर जो ओव्यूल होते हैं वो एक प्लेसेंटा की हेल्प से जुड़े रहते हैं और उन्हीं के अरेंजमेंट को कहा जाता है प्लेसेंटेशन। अब ये प्लेसेंटेशन यहाँ पर एक्साइल प्लेसेंटेशन होता है और ओव्यूल एनाट्रोपस होता है। एनाट्रोपस का मतलब समझ रहे हैं, जैसे ये हमारे पास कोई ओव्यूल 180 डिग्री पर उसका माउथ रोटेट है, 180 डिग्री तक वो इन्वर्टेड है, उसको कहा जाता है एनाट्रोपस। इसलिए हम जब डिस्कस करेंगे ओव्यूल के टाइप में तब मैं वहाँ पर आपको समझा सकता हूँ। तो दोस्तों अभी तक हमने देखा inflorescence, flower, calyx, corolla, androecium, gynoecium. अब हम देखने वाले हैं यहाँ पर इनमें पॉलिनेशन कैसे होता है, इनमें सीड कैसा होता है, इनका फ्लोरल फॉर्मूला, ठीक है। तो उसके बाद इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस, पहले आप इसको फटाफट नोट कीजिए। Family Rutaceae के मेंबर में फ्रूट्स की बात की जाए, द फ्रूट में भी बेरी और साइजोकार्पिक। बेरी और साइजोकार्पिक दो तरह के फ्रूट्स में पाए जाते हैं। सीड नॉन एंडोस्पर्मिक होता है। और फ्लोरल फॉर्मूले की बात की जाए तो सिमेट्री में हमें पता है कि मोस्टली फ्लावर एक्टिनोमॉर्फिक यानी रेडियल सिमेट्री को शो कर रहे थे। फ्लावर्स बाइसेक्सुअल था, यानी कि उसमें मेल और फीमेल यूनिट एंड्रोशियम गाइनोशियम एक ही फ्लावर पर प्रेजेंट थे। उसके बाद कैलिक्स की संख्या चार या पाँच, कैलिक्स के अंदर जो सेपल्स थे उनकी संख्या चार या पाँच थी। कोरोला में यानी पेटल्स की संख्या चार से पाँच थी, तो हम यहाँ पर इस तरह से लिख सकते हैं। ब्रैकेट इसलिए लगाया क्योंकि सबके सब क्या है, पॉलीपेटलस और पॉलीसेपलस कंडीशन इसमें पाई जाती थी। उसके बाद एंड्रोशियम की बात की जाए तो एट टू टेन, और सभी के सभी फ्री थे इसलिए कोई ब्रैकेट हमने यूज़ नहीं किया है, तो एट और टेन कंडीशन पाई जा रही थी। और गाइनोशियम की बात की जाए तो गाइनोशियम सिनकार्पस था यानी फ्यूज था, इसलिए हमने यहाँ पर ब्रैकेट लगाया है। और गाइनोशियम फाइव भी होता हो सकता है यानी पेंटाकार्पेलरी भी, और अनंत यानी यहाँ अनंत का मतलब मल्टी कार्पेलरी। तो ये हमने देखा है फ्लोरल फॉर्मूले के अंदर, ठीक है। अब हम देखते हैं इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस। इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस के अंदर आपको बताना होता है कि इस Family Rutaceae के अंदर कुछ इकोनॉमिक वैल्यू के प्लांट के नेम आपको लिखना होता है, साइंटिफिक नेम, और ये दो नंबर में शॉर्ट क्वेश्चन में अलग से भी पूछा जा सकता है। तो एगल मार्मिलोस, ये दोस्तों है बेल का, बेल का पौधा आपने देखा होगा और बेल का जूस भी आपने पिया होगा, जो स्टमक इन्फेक्शन में हेल्पफुल होता है, कॉन्स्टिपेशन में हेल्पफुल होता है, किसी भी तरह का जो स्टमक डिजीज़ है उसके लिए हेल्पफुल रहता है, और इससे मेडिसिन भी बनाई जाती है। सिट्रस ओरिएंटियम एडिबल फ्रूट होता है, जैसे कि आपने खाया है संतरा, संतरे का ये साइंटिफिक बॉटेनिकल नेम है सिट्रस ओरिएंटियम, ठीक है। बारह भाई एक रजाई, क्या संतरा।
सिट्रस मीडिया, नींबू, गर्मियों अभी तो सर्दियाँ विंटर चल रहा है, समर में नींबू की बहुत याद आती है। सिट्रस मीडिया ये भी एक तरीके से इसका मेडिसिन भी बनाया जाता है। और ये है मोरिया एक्सोटिका, ये जो है ऑर्नामेंटल पर्पस से गार्डन्स में या घरों के आगे सजावटी पौधे के रूप में, यानी ऑर्नामेंटल पर्पस से इसको उगाया जाता है। इसको सिंपली कामिनी के नाम से भी जानते हैं। तो ये हमने रुटेसी फैमिली को कवर किया। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे प्लांट फिजियोलॉजी से टॉपिक, ठीक है। फिलहाल मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर आपको इसी तरह की और भी वीडियोस की नीड है तो। और अगर आप चाहते हैं कि किसी अलग टॉपिक पर वीडियो बने तो आप कमेंट में बता सकते हैं, मैं आपके सभी कमेंट्स को रीड करता हूं। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टाटा।